शुगर फ्री मिठाइयाँ आज सभी की पहली पसंद बन चुकी है। मीठा खाने का मन हो, तीज त्यौहार हो या हो सर्दी का मौसम, ये मिठाई बनाएं और महीनों तक से स्टोर करके रखें। एक पीस डेली खाएं और अपने आप को अंदर से और बाहर से स्ट्रॉन्ग बनाएं। बहुत ही बढ़िया और इजी रेसिपी है। सबसे पहले हम हैवी बॉटम कढ़ाई में ले लेंगे एक चम्मच घी और इसे लो फ्लेम पे गर्म करेंगे। वन फोर्थ कप हम यहाँ पे बादाम डालेंगे। इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। इन्हें हम कुछ सेकंड्स के लिए रोस्ट करेंगे। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को कौन सी सिटी से देख रहे हैं और आपके यहाँ पे विंटर सीजन में या फिर dry fruit से ऐसी कौन सी चीज़ बनाई जाती है जिसे आप अपनी फैमिली के साथ में एंजॉय करते हैं, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे चॉप किए हुए काजू भी डाल दिए हैं, साथ ही वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे अखरोट भी डाल दिए हैं। तो हम इन्हें धीरे धीरे इसमें इस तरह से डालेंगे कि जिन्हें कम टाइम लग रहा है उन्हें हम लेट डालेंगे। तो इस तरह से हमारे नट्स काफ़ी अच्छे से भुन जाते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे पिस्ता डाल दिया है और मैं यहाँ पे Sunflower seeds और pumpkin seeds भी डाल रही हूँ। यदि आपके पास भी है तो इन्हें ज़रूर डालें। और साथ ही मैंने यहाँ पे ये खसखस के दाने भी डाल दिए हैं। इस तरह से मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को रोस्ट कर लिया है कुछ सेकंड्स के लिए। टोटल मुझे यहाँ पे एक मिनट लगा है इन्हें रोस्ट करने में। तो लो फ्लेम पे हमें इन्हें रोस्ट कर लेना है। इस तरह से सभी चीज़ें हमने यहाँ पे हेल्दी ही ली हैं, जो कि हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए और दिमाग के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। साथ ही मैंने ये एक कद्दूकस किया हुआ नारियल लिया है, एक कप, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, इसे ज़रूर डालें, विंटर सीजन में ये ज़रूर खाना चाहिए और ये स्किन और बालों के लिए बहुत ही हेल्दी रहता है, स्पेशली दिमाग के लिए भी। तो इस तरह से मम्मी हमें बचपन में ये dry fruits की चीज़ें बना के खिलाती थी, जिससे कि हम पढ़ाई में अपना कंसंट्रेशन बना सकें और अच्छे से पढ़ाई कर सकें। ये जो रेसिपी मैं बता रही हूँ, ये बच्चों को भी आप ज़रूर दें ताकि वे भी अच्छे से पढ़ाई करें। अभी हम यहाँ पे सेम कढ़ाई में ले लेंगे डेढ़ सौ ग्राम के करीब खोआ या मावा। मैं मावा यहाँ पे सिर्फ इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि हलवाई लोग भी इसे डालते हैं। यदि आप नहीं डालना चाहते इसे बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। फेस्टिवल डेज़ में बना रहे हैं तो इसे आप ज़रूर डालें और इसे लो फ्लेम पर हम करीब तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। जितना अच्छा आप इसे रोस्ट करेंगे उतनी अच्छी आपकी इस मिठाई की शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी। इस तरह से मैंने यहाँ पे इसे काफ़ी अच्छे से रोस्ट कर लिया और ये भी बहुत ही अच्छा और हेल्दी वाला मावा मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। सेम कढ़ाई में मैं यहाँ पे डाल दूँगी अब ये 300 ग्राम dates यानी खजूर। खजूर अच्छी क्वालिटी का और सॉफ्ट वाला लें। और मैंने इसके बीज निकालने के बाद में इसे 300 ग्राम नापा है। ध्यान से इस बात का ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि बीज निकालने के बाद इसे नापेंगे तो आपकी मिठाई एकदम परफेक्ट बनेगी। इसे भी हम लो फ्लेम पर यहाँ पे भून लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे इसमें एक चम्मच घी डाल सकते हैं, पर क्योंकि मैं कम घी में ही मिठाई बनाना चाहती थी इसलिए मैंने घी नहीं डाला है। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि इस तरह से मैशी नहीं हो जाते हैं। करीब पाँच मिनट हमें यहाँ पे इसे इस तरह से पकाने में लगेंगे। यदि आपकी खजूर इस तरह से नहीं मैश हो रहे हैं तो आप इन्हें मिक्सर ग्राइंडर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। अभी हमने रोस्ट किए हुए नट्स इसमें डाल देने हैं और, और साथ ही हमने जो मावा को भी भूना था वह भी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है। इसमें कोई भी चाशनी नहीं बनाना है, कोई गुड़ नहीं डालना, कोई चीनी नहीं डालनी है। हेल्दी है, टेस्टी है, अपने चाहने वालों को यदि आप इस तरह से कोई हेल्दी गिफ्ट देना चाहते हैं तो इसे आप बनाकर ज़रूर दें, वे इसे ज़रूर पसंद करेंगे क्योंकि इसे बनाना भी आसान है और हर तरह से ये हेल्दी रेसिपी है। सभी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। इस तरह से मिक्स कर लेने के बाद में हम इसे गैस स्टोव से उतार लेंगे। मैंने एक थाली में पार्चमेंट पेपर लगा लिया है। आप नॉर्मली घी से भी इसे ग्रीस कर सकते हैं और सारे मिक्सचर को हम थाली में अच्छे से डाल के इसे अच्छे से फ्लैटन कर देंगे, स्प्रेड कर देंगे। इस तरह से बहुत आसानी से हम घर पर ढेर सारी मिठाइयाँ बना सकते हैं। मैं ऑलरेडी आपको हेल्दी शुगर फ्री गुड़ से बनी हुई और जो दादी नानी की रेसिपीज़ होती हैं वह भी मैंने शेयर की है, आप उन्हें ज़रूर चेक करें। और फ्रेंड्स, यदि आपको ये रेसिपी ज़रूर ज़रा सी भी पसंद आती है, हमारे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज से आप हमें इस देख देख रहे हैं तो उसे फॉलो करना ना भूलें ताकि हमें और भी रेसिपीज़ लाने के लिए अप्रिसिएशन मिले। अभी 10 मिनट के लिए इसे हम रख देंगे। 10 मिनट के बाद में हम इसे चाकू से कट लगाएंगे। इस समय आप यहाँ पे अच्छी धार वाला चाकू लें क्योंकि हमने नट्स डाले हैं तो उसे कट करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो अच्छे धार वाले चाकू से आप इसे कट करेंगे तो बहुत अच्छे से पीस निकल के आ जाते हैं। 10 मिनट सेट होने में लगते हैं, उसके बाद में आराम से कट हो जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है इस मिठाई को बनाने में। और यदि आप इसमें खोआ नहीं डालेंगे तो इसे आप महीनों तक आराम से रूम टेम्परेचर पर रख सकते हैं। तो इन सर्दियों में तीज त्योहारों पर इस हेल्दी मिठाई को बनाएं, खाएं और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। अपने मीठा खाने वालों के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। Thank you.